राधा साथ लेके मुरली
हाथ लेके चले आना प्रभु जी चले आना। हाथ लेके।
वाह, जय हो। <laughs> ये पहली बार है जो श्रोता गा रहे हैं, हम सुन रहे हैं। धन्य है। जयपुर में हम हार गए, तुम जीत गए। देश विदेश सत्संग किया हूं, लेकिन ऐसी घटना पहली बार घटी है। सही बात, मैं चुप हूं, आप गा रहे हैं, और स्त्री पुरुष दोनों कम नहीं है, बराबर गा रहे हैं। पुरुष भी गा रहे हैं। पुरुष ये नहीं समझ पा रहे मैं स्त्री हूं कि पुरुष हूं। <laughs> वो भी गा रहे हैं, वो भी राधा बन के गा रहे हैं। माताएं बहनें भी बहुत बिल्कुल मस्त है, और सुर भी अच्छा है। ये राजस्थान में सुर क्यों अच्छा रहता है आपको पता है, हमें पता है, क्योंकि यहाँ के लोग मिर्चा खूब खाते हैं। <laughs> तो सब गला भी साफ है, आंतें भी साफ है, और ज़्यादा खाए तो पूरा पेट ही साफ है। हाँ, धन्य, वाह वाह, जय हो, आशीर्वाद। ये जय बोलने से मेरा मन भी रिचार्ज हो जाता है। मैं भी सोचता हूँ कुछ तो दम है तभी तो जय हो रही है। <laughs> वास्तव में ये जय आप सभी की जय है, अकेले मेरी जय नहीं है, ये तो सबका प्रेम है। एक बार और गाओ, अच्छा गाते हैं आप, मैं शुरू करता हूँ। हाँ, थोड़ा सुन लेता हूँ, मैं भी रेस्ट भी हो जाएगा, पानी भी पी लूँगा। और पानी जो ना पीना चाहे वो भी पिएगा, क्योंकि ऐसा चमकता हुआ चांदी का गिलास, हमेशा वो लोहे वाला गिलास, स्टील का गिलास, लोहा है स्टील, वो रखता था होठों पे। आज क्या है देखो, ये अन्नपूर्णा की कृपा है। जिस दिन आया हूं उसी दिन दे दिया चांदी का गिलास। अब पता नहीं दो दिन के लिए दिया कि पूरे दिया। <laughs> और वो भी संकट में है, ना देती तो ही अच्छा था। ये साधु भी इधर उधर घुमा के ले ही लेगा। बहुत आशीर्वाद माता जी। कभी राम बन के कभी श्याम, कभी राम बन तो मेरा रूप में आना, सीता साथ ले। सीता। बहुत सुंदर, वाह वाह। बोलिए सदगुरु भगवान की जय। बहुत अच्छे। महिलाएं, महिलाओं का मन ऐसा है, अब तुम बंद करो मेरा सुनते रहो। <laughs> बहुत अच्छा गाती है। धन्यवाद माताओं बहनों को, सबका भाव है। वास्तव में आपको अपने घर में कभी कभी राम का रूप प्रकट करना चाहिए। जिस समय घर में कलह कलेश हो रहा हो, राम जैसा बहुत बड़ा त्याग करने की सामर्थ्य पैदा करना चाहिए। राम जैसा अपने भाई को प्रेम देना चाहिए और राम जैसा अपने भाई के लिए त्याग करना चाहिए और राम जैसा अपनी पत्नी को क्षमा भी करना चाहिए। सीता जी से चूक हो गई, लक्ष्मण रेखा लांघ गई, फिर भी राम ने क्षमा किया और सीता जी को लंका से वापस लाए। क्षमा भी करना चाहिए। राम बनना कोई आसान नहीं है।
राम का मतलब है बहुत बड़ी गलतियों को क्षमा करने वाला व्यक्तित्व ही राम है। राम का अर्थ है अपने पद, अधिकार, वैभव, राज सुख को त्याग करने वाला ही राम बन सकता है। राम का अर्थ है कि बाली का वध करके, अर्थात सुग्रीव का राज्याभिषेक करने वाला, जिसके अंदर लालच नहीं है, ये नहीं सोचा कि बाली का वध किया हूं तो लक्ष्मण का राज्याभिषेक कर दूं, रावण का वध किया हूं तो भरत को बुलाकर यहां राज्याभिषेक लंका का कर दूं। नहीं, जो लोभ को जीत लेता है वही तो राम बनता है। याद रखना, लोभ को जीतिए। मैं रामायण का अध्ययन करता हूं, बड़ी बारीकी से सोचता हूं कि कहां कहां भगवान श्री राम में क्या क्या विशेषता रही। कृष्ण भगवान की विशेषता, कंस का वध, उग्रसेन का राज्याभिषेक। उग्रसेन कहते हैं, कृष्ण मेरी ये बूढ़ी हड्डियां मथुरा के सिंहासन पर शोभा नहीं देंगी और ये मथुरा का राजपाट मेरे कमजोर शरीर से नहीं चलेगा। कृष्ण, इस राजगद्दी पर तुम सुशोभित हो जाओ और तुम्हारा राज्याभिषेक होना चाहिए। नहीं उग्रसेन, तुम मेरे नाना हो, मैं राज्य प्राप्त करने के लिए कंस का वध नहीं किया हूं, मैं आपके दुख का अंत करने के लिए कंस का अंत किया हूं। मैं मेरे माता पिता को कारागृह से छुड़ाने के लिए कंस का अंत किया हूं। कंस की पीड़ा भोगते भोगते मथुरावासी बहुत दुखी हो चुके हैं, उनको दुख से मुक्ति दिलाने के लिए कंस का अंत किया हूं। इस मथुरा की राजगादी पर हे नाना उग्रसेन, आप ही सुशोभित होंगे। और उग्रसेन का राज्याभिषेक कर दिया और बोले कि मुझे आगे जाना है, मुझे बहुत कुछ करना है। जिनको ज़िंदगी में बहुत कुछ करना होता है वे किसी भी चीज़ के लोभ में नहीं पड़ते हैं, और जिनको बहुत ऊंचाई को छूना होता है वे किसी के मोह में भी नहीं पड़ते हैं, मोह में भी नहीं पड़ते हैं। जब नंदगांव से, गोकुल से कृष्ण मथुरा की ओर आ रहे हैं, मार्ग में राधा जी आरती जलाकर थाल सजाकर मिलती है। रथ से कृष्ण उतरते हैं, राधा जी तिलक लगा देती है और कहती हैं, कृष्ण तुम जाओ, यहाँ किसी के मोह में न पड़ो, तुमको बहुत कुछ करना है। और कृष्ण जिस दिन से गोकुल छोड़ते हैं दोबारा गोकुल नहीं आते हैं। यदि गोकुल में उनको किसी के प्रति मोह होता तो रातों रात कभी आ जाते, कभी प्रोग्राम बना लेते, लेकिन नहीं। कृष्ण न काम वासना में डूबे थे, न तो मोह में डूबे थे, न लोभ में डूबे थे, न अभिमान था उनके पास। कृष्ण सुदामा के भी चरण पखार लेते हैं। कृष्ण वह व्यक्तित्व है जिसके पास अहंकार भी शेष नहीं बचा है। याद रखना, भगवान बनने की, एवरेस्ट की ऊंचाई पर चढ़ने के लिए काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार की सारी गठरियों का वजन यहीं छोड़ देना पड़ता है, तब हल्के होकर के भगवान की सत्ता की ऊंचाई को प्राप्त होता है। जिनको हाई लेवल पर जाना है, चाहे राजनीतिक क्षेत्र में हो, वो कृपया लोभ को छोड़ें, क्रोध को भी छोड़ें, अभिमान को छोड़ें, नम्रता सीखें, क्योंकि साधु लाइन में भी बहुत आगे जाना है। लोभ को छोड़ दीजिए, मोह को भी छोड़िए। मैंने जब संन्यास लिया तो मेरी माँ ने कहा था, घर परिवार की तरफ मुड़कर मत देखना, कभी इसकी याद भी मत करना, क्योंकि तुम नहीं पैदा हुए थे तब भी हम सब अपने ढंग से जी रहे थे। अब तुम पैदा हुए और साधु बन गए तो मेरी फिक्र मत करो, तुम अपना काम करो, तो साधुता के उच्च शिखर को छू सकोगे। ये घर के मोह के लफड़े में पड़े रहोगे तो तुम अधकचरे रह जाओगे, फिर कुछ नहीं कर पाओगे। मेरे छोटे गुरु ने बताया मुझे कि आप तो किसी भी व्यवस्था से भी मत प्रभावित होना, श्रोता कम है ज्यादा है इससे भी प्रभावित मत होना, आप तो अपना काम करना। फूल ये नहीं देखता है कि मेरे पास में पढ़ा लिखा इंसान खड़ा है, अनपढ़ खड़ा है, नारी खड़ी है कि नर खड़ा है कि जानवर खड़ा है, फूल इसकी परवाह नहीं करता है कोई खड़ा है कि नहीं खड़ा है कि नीचे पड़ा है, लेकिन फूल अपनी पूरी ताकत के साथ खिलता है, महकता है, खुशबू फैलाता है, सौंदर्य बिखेर देता है। ऐसे आजू बाजू की चीजों से प्रभावित ना होना, तुम तो खिलकर प्रवचन करना। वास्तव में मनुष्य को अपनी शक्तियों का सही सदुपयोग करने के लिए आसपास की चीजों से प्रभावित नहीं होना चाहिए। तुम इससे भी ज़्यादा प्रभावित मत हो कि मेरी सासू कैसी है, बोलती कैसे है, जैसी है तैसी है, पुरानी है, ओल्ड मॉडल है, अब ज़्यादा चेंज नहीं हो सकती। कितनी बहुएं तो सासू को चेंज करने के चक्कर में खुद ही चेंज हो गई। अरे उसको मत बदलो, वैसी रहने दो। अब तो अपने तेज और शक्ति को प्रयोग कीजिए। तेजस्वी बहू बनो, तेजस्वी सासू बनो। और बहुओं के आने पर भी सासू को अपनी कलाओं का प्रयोग कम नहीं करना चाहिए, क्योंकि याद रखना, जो व्यक्ति अपनी कलाओं का प्रयोग जिंदगी भर करता है तो उसकी जिंदगी भर कीमत स्पेशल बनी रहती है। और जिस दिन तुम अपनी कलाओं का, अपने हुनर का, अपने गुणों का प्रयोग करना बंद कर देते हो, उसी दिन से तुम्हारी कीमत कम होना शुरू हो जाती है। इसलिए आप तो अपना काम करते रहो, सभी लोग अपना काम करेंगे। समय को भी पहचानिए और मनुष्य को भी पहचानिए, रिश्तों को भी रीडिंग कीजिए। सुबह से शाम तक जितने लोग आपको मिलते हैं उनके साथ अच्छा व्यवहार कीजिए, मधुर बातचीत कीजिए। हो सकता है दोबारा उनसे मिलन हो ना हो। First meeting in the last meeting. कौन किसको पुनः मिलता है कि नहीं मिलता है, आशा तो रहती है पुनः पधारसो पुनः मड़से, लेकिन पुनः मिलन हो ना हो। इसलिए जब कोई मिले उसके साथ पूर्ण प्रेम का व्यवहार कर देना।
एक मिनट उसकी ओर देख भी लेना, थोड़ा सा दो सेकंड, क्योंकि इस संसार में जो प्रेम का व्यवहार करते हैं, प्रेम की बातें करते हैं और प्रेम से कार्य करते हैं और प्रेम से खाते हैं, प्रेम से सोते हैं, प्रेम से नहाते हैं और पेड़ पौधों से भी प्रेम करते हैं, अपनी गाड़ी से भी प्रेम रखते हैं, जो अपने साड़ी से भी प्रेम रखते, लाड़ी से भी प्रेम रखते हैं, जो अपने कारोबार से प्रेम रखते, बेटों से प्रेम, बहुओं से प्रेम, सबसे प्रेम, कर्मचारियों से भी प्रेम। प्रेम में वह शक्ति है कि बानर यूथ मुख्यम, हनुमान जी जैसे बानर भी भगवान राम के भक्त बन जाते हैं। नर को तो भक्त बनाना कठिन है, भगवान राम ने प्रेम की शक्ति से बानर को भी भक्त बना दिया, रीछ भालू को भक्त बना दिया। आज मैं अगर बैठा हूं जयपुर में तो आपके प्रेम में ही तो बंद कर बैठा हूं। भोजन तो कहीं मिल जाता, मिलता ही था, कपड़े कहीं मिल जाते, मिल ही चुके थे, लेकिन आपका प्रेम तो जयपुर में ही मिलता है, इसलिए यहाँ आना था। और आप भी यहाँ बैठे हैं, कितने कितने जिलों से लोग आए हुए हैं, कितने प्रदेशों से आए हुए हैं और कितने प्रदेशों से आने वाले हैं, और कितने ऐसे बुजुर्ग आए हैं जो अपने घर से बेचारे निकल कर चल नहीं पाते, रेस्ट करते, बेड रेस्ट, वे भी बेड रेस्ट छोड़ के एवरेस्ट की चढ़ाई पर चढ़ कर आए। बड़ी श्रद्धा। कितनी महिलाएं अपने घर से कभी निकलती नहीं हैं, वही भी निकल कर चल पड़ी हैं। और कितनों को फुर्सत नहीं है, घर में इतना जंजाल है, पर सारे जंजाल को किनारे करके गुरुदेव के प्रेम जाल में आकर बैठे हैं और खुश हैं। बड़े बड़े बिजनेस को रोक कर यहां लोग बैठे हैं।